Welcome to Tax Masterclass. I am Advocate Anthony Williams और आप देख रहे हैं Tax MasterClass. आज हम बात करेंगे Sindh sales tax on services, क्योंकि बेसिकली हम बात करेंगे कि जो Startups हैं, ऑनलाइन बिजनेसेस हैं, उसके अलावा Online MarketPlaces हैं, इन्होंने Service Tax देना होता है कि नहीं। और थोड़ा बहुत आपको आइडिया होगा कि Service Tax वो टैक्स है जो मुख्तलिफ सर्विस प्रोवाइडर्स ने अपने कस्टमर्स से कलेक्ट करना होता है। उनके कस्टमर और बिजनेसेस भी हो सकते हैं और फाइनल कस्टमर्स यानी कि स्टूडेंट्स और वो, वो लोग जो उसको फाइनली कंज्यूम करते हैं वो भी हो सकते हैं। लेकिन बेसिकली किसने पे करना है, Sales Tax क्या है, सिंध में क्या रूल्स हैं, तो उस पर बात करेंगे। और जो लॉ आज कंसिडर करेंगे ये आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, पार्ट वन देख रहे हैं, Sindh sales tax on services. और इस इंट्रोडक्शन का मकसद, इस लॉ के इंट्रोडक्शन का मकसद ये भी है कि Startups के अलावा ऑनलाइन बिजनेसेस, Ecommerce बिजनेसेस के अलावा भी जो लोग ब्यूटी पार्लर चला रहे हैं, वर्कशॉप्स हैं, उनकी कार फ्रेंचाइज है, उनको भी एक आइडिया हो जाए कि वो भी इस लॉ के स्कोप में फॉल करते हैं। जो इंटरेस्टिंग बात हुई अभी पिछले दिनों वो ये सिंध हाई कोर्ट ने एक डिसीजन दिया कि जो ये Sindh sales tax on services act के तहत जो सिंध रेवेन्यू बोर्ड है, जिसको आर एस आर बी कहते हैं, वो पिछले आठ सालों का नोटिस आपको भेज सकती है कि आप पिछले आठ सालों से सिंध में, जो सिंध प्रोविंस है Pakistan का, उसमें आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और आप इस लॉ में फॉल भी कर रहे हैं, यानी इस लॉ के स्कोप में आते हैं, आपको रजिस्टर भी होना चाहिए था। तो आठ साल का फिर जो है ना एक साथ टैक्स देना और उसका एक्सप्लेनेशन करना मुश्किल काम है। तो इसलिए अगर आप समझ जाएंगे इस लॉ को इन वीडियोस में, पार्ट वन देख रहे हैं आप, तो इजी होगा। ये लॉ जो है बेसिकली 2001 में आया और इसका जो मेन बेसिक आइडिया है यहाँ पे जो दिया हुआ है वो ये है कि अगर आप सिंध प्रोविंस में Pakistan के सर्विस प्रोवाइड करते हैं और सर्विस प्रोवाइड करने के साथ कुछ सर्विसेज होती हैं जो रेंडर की जाती हैं, या सर्विसेज सिंध में आप वो सर्विस आप स्टार्ट इनिशिएट सिंध में करते हैं या उसको सर्विस को रिसीव सिंध में करते हैं या कंज्यूम सिंध में करते हैं, जैसे यहाँ लिखा है, तो फिर जो वो सर्विस आप कंज्यूम कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं, उस पर टैक्स लेवी होगा। और जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उन्होंने बेसिकली एक सर्टन परसेंटेज, वो थर्टीन परसेंट भी हो सकती है, सिक्सटीन भी हो सकती, है, 19.5 परसेंट भी हो सकती है। ये हम देखेंगे जब हम सेकंड स्केड्यूल को डिस्कस करेंगे। तो सेल्स प्राइस में सर्विस प्रोवाइडर्स ने मोस्टली ये प्राइस ऐड करके, फॉर एग्जांपल उनकी सर्विस हंड्रेड रुपीज़ की है तो उन्होंने थर्टीन रुपीज़ या नाइनटीन पॉइंट फाइव रुपीज़ ऐड करके टोटल आपको चार्ज करना है एज कंज्यूमर्स। तो ये बेसिकली कानून का बेसिक कॉन्सेप्ट है। और सर्विस क्या होती है, सर्विस प्रोवाइडर्स कौन से इसमें शामिल हैं, कौन से नहीं हैं, जो ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं वो किस तरीके से जो है ना शामिल होते हैं या नहीं होते, वो सारी बातें हम जो है ना इन वीडियोस में करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। बेसिक आइडिया आप समझ गए कि बेसिकली जब भी आपने जो है सिंध में कोई सर्विस प्रोवाइड करनी है तो आपने देखना है कि आया इस कानून के तहत आपको गवर्नमेंट के साथ यानी कि सिंध रेवेन्यू बोर्ड के साथ रजिस्टर होके जब आप अपनी इनवॉइस इशू करेंगे अपने कस्टमर को, चाहे वो बी टू बी बिजनेस हो, बिजनेस कस्टमर हो आपका, या आपका बी टू सी कस्टमर हो, आप जो है या गवर्नमेंट हो या कोई भी कस्टमर आपका हो, उसको आपने जब इनवॉइस इशू करनी है तो साथ में आपने थर्टीन, सिक्सटीन, नाइनटीन या X amount of sales service tax तो ऐड नहीं करना, क्योंकि अगर आप ऐड नहीं कर रहे तो ये सब कुछ फिर आप कस्टमर से तो रिकवर नहीं कर सकेंगे, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड जो है गवर्नमेंट आपसे रिकवर कर सकेगी, यानी सिंध गवर्नमेंट जो है वो आपको नोटिस भेजेगी कि जी आपको रजिस्टर होना चाहिए था और आप रजिस्टर नहीं हुए। तो अभी ये जो वीडियोस आप देख रहे हैं इनका मेन फोकस ये है कि अगर आप ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं, अगर आप Online MarketPlace चला रहे हैं, आप जो है Uber करीम जैसा बिजनेस मॉडल है आपका, या आप ई कॉमर्स स्टोर चला रहे हैं, या मे बी शायद आप ऑनलाइन सर्विसेज दे रहे हैं, तो आया आपको सिंध में दे रहे हैं और आपको इन सर्विसेज की वजह से रजिस्टर होना है कि नहीं। मेन फोकस तो ये है, लेकिन और लोगों को भी गाइड करते जाएंगे कि ये लॉ उनके बारे में भी क्या कहता है। तो इसका नाम है Sindh sales tax on services, और जो सर्विसेज है उन पे टैक्स प्रोविंसेस लगा सकती हैं Pakistan में, और जो गुड्स हैं उन पे Sales Tax जो है वो आ, वो फेडरल गवर्नमेंट यानी FBR कह लें वो लगा सकता है। ठीक है जी। अच्छा, इस ये लॉ जो है पूरे सिंध पे इम्प्लीमेंट होता है। इसका मतलब है कि अगर आप पंजाब में हैं और सिंध में आपका कोई कस्टमर नहीं है तो पंजाब के हवाले से Punjab sales tax on services act 2012 है, वो हम किसी और Tax MasterClass में कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करेंगे। ये जो वीडियोस आप देख रहे हैं इसमें आपको इस लॉ की एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी एज ए ले पर्सन। ये एक्ट जो है, ये कानून जो है फर्स्ट जुलाई 2011 से आया। तो अगर आप अभी तक रजिस्टर नहीं हुए तो आपको पिछले आठ सालों के जो है ना नोटिस कम अज़ कम आ सकते हैं।
और जो है अभी सिंध रेवेन्यू सिंध हाई कोर्ट ने एक रीसेंट फैसला दिया। अच्छा जी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने ये देखना है कि इस कानून में मुख्तलिफ बिजनेसेस को कैसे डिफाइन किया गया। तो ये जो डेफिनेशन वाला क्लॉज है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसको जो है ना रीवैम्प किया गया है। इसमें बहुत सारी डेफिनेशंस डाली गई हैं जो आप ज़रूरी है। हम सारों को कवर नहीं करेंगे, हम कुछ को कवर करेंगे जिनका डायरेक्टली Startups के साथ, ऑनलाइन बिजनेसेस के साथ है, लेकिन साथ साथ आप इस वीडियो में देख सकते हैं शॉर्ट वीडियो में 15 मिनट्स की कि कौन कौन सी डेफिनेशन है। तो अकाउंटेंट की बात हो रही है, अकाउंटेंट से क्या मुराद है, एडवर्टाइजमेंट का क्या मतलब है, क्योंकि अगर आप एडवर्टाइजमेंट एजेंट हैं या एजेंट हैं तो ये है एक्सप्लेन किया गया। उसके अलावा एयरपोर्ट, याद रखिए कि सबसे पहले जो भी सर्विस टैक्स होनी है उस सर्विस को यहाँ प्रॉपरली डिफाइन किया गया है। तो एयरपोर्ट ग्राउंड सर्विस प्रोवाइडर को डिफाइन किया गया है, एयरपोर्ट एयर ऑपरेटर को, ठीक है जी। और इसमें जो इंटरेस्टिंग बात मुझे नज़र आई है, जहाँ जहाँ भी उनको नज़र आया कि बहुत टेक्निकल डेफिनेशन थी, जैसे एयरपोर्ट ऑपरेटर, तो उन्होंने जो कानून है सिविल एविएशन अथॉरिटी का उसको और कस्टम एक्ट जहाँ जहाँ उनको ज़रूरत पड़ी है उन्होंने और कवानीन को रेफरेंस करके बहुत इजी कर दिया कि अच्छा वहाँ पे जो डेफिनेशन है उस डेफिनेशन को यहाँ भी यूज़ किया जाएगा और इस बात का ये मतलब। उसके अलावा फिर जो भी टैक्स का कानून होता है, हमने प्रीवियस वीडियोस भी की थी, तो अपीलेंट ट्रिब्यूनल वगैरह अपील के फोरम्स होते हैं, तो उसके बारे में यहाँ है। और जो सिंध रेवेन्यू बोर्ड है वो बेसिकली इदारा है जिसमें ये सब कुछ होगा। फिर आर्किटेक्ट को किया गया है, बहुत सारा आर्किटेक्ट्स अवेयर नहीं है कि उन्होंने रजिस्टर होना है। फिर एसोसिएट्स वगैरह की कुछ डेफिनेशन है, हम अब आएंगे थोड़ी देर में जो ऑनलाइन की पहली डेफिनेशन या वो है, ठीक है। ऑक्शनर जो ऑक्शन करता है उसको एक्सप्लेन किया गया है, ऑडिटर से क्या मुराद है, ऑथराइज सर्विस स्टेशन से क्या मुराद है, ये जो गाड़ियों वगैरह की जो फ्रेंचाइज देते हैं यानी टोयोटा और वो जो अपने व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स हैं वो लोकल और फॉरेन रिपेयर शॉप्स और बड़ा क्लियरली डिफाइन किया गया। तो ये जो अगर आप देख रहे हैं और अगर आपका ये बिजनेस है, ऑनलाइन ना भी हो, आपकी वेबसाइट ना भी हो, लेकिन आप जो है ये देख रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि आप इसके स्कोप में अगर आपका जिक्र है तो ज़रूर कंसल्टिंग लें कि आपको रजिस्टर होना चाहिए कि नहीं। ऑटोमेटेड टेलर मशीन बताई गई है और फिर ऑटोमेटेड टेलर मशीन की जो लोग मेंटेनेंस करते हैं, उसको फिट करते हैं, उसकी साइट सिलेक्शन करते हैं, उसकी फाइनेंसिंग करते हैं, ये सब सर्विसेज हैं जो है। फिर beauty parlour, beauty clinic alphabetically ये अरेंज है। फिर ये बिजनेस बैंक अकाउंट की बात आ रही है, तो आप कहेंगे कि जी क्यों इतना स्लो स्लो ये सारी डेफिनेशन देख रहे हैं ताकि सबको फायदा हो। ये पहली डेफिनेशन है, cab aggregator means a person who is, यानी Uber करीम का जो बिजनेस मॉडल है उसको ये आ, ये वर्ड्स डिफाइन करते हैं कि कोई भी ऐसा पर्सन जो एग्रीगेटर, ऑपरेटर, इंटरमीडिएटरी, कोई Online MarketPlace चला रहा हो जिसका कैनवस यानी लोगों को फैसिलिटेट करना या लोगों को बुलाना, पैसेंजर को बुलाना ट्रैवल के लिए, और इसी तरह टैक्सी, कैब, वैन, मोटरसाइकिल। आप देखेंगे कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन है। And who connects the passenger और the intending passenger to a driver of any aforesaid motor vehicle through telephone, cell phone, website पे, इंटरनेट पे, GPS, GPRS based services, electronic, digital means, whether or not charges और कलेक्ट। मतलब ये अभी ये नहीं कह रहे कि इस बंदे ने टैक्स देना है, लेकिन आप देखेंगे कि Uber करीम जैसे बिजनेस मॉडल्स को, Startups को यहाँ क्लियरली डिफाइन किया गया। और जब हम सेकंड शेड्यूल में जाएंगे तो वहां आप देखेंगे कि उनको कहा गया सेकंड शेड्यूल में कि जी हाँ, आप जो है ना इस रेट से जो है ना अपनी इनवॉइस ऐड करके वो है। तो अगर Uber करीम या बी फॉर you cars एक नया प्लेयर आया इस मार्केट में, तो वो अगर सिंध में सर्विसेज दे रहे हैं तो सिंध में जो है उनको इनवॉइस के साथ ये परसेंटेज चार्ज करने की ज़रूरत है। ठीक है जी। अच्छा, अगर कहते हैं तो मैं एग्जांपल नहीं, फिर वो लंबा हो जाएगा, इसको देखते हैं। अच्छा जी, फिर केबल ऑपरेटर है, और अगर ये आप देख रहे हैं पार्ट वन, हम फिर पार्ट टू में ये बात करेंगे कि Taxable Services कौन सी और फिर किसको रजिस्टर होना है, और होपफुली पार्ट थ्री पार्ट फोर तक जो है ना सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। तो कॉल सेंटर को डिफाइन किया गया है, कॉल सेंटर की सर्विसेज ये भी Taxable Services में आती हैं। कार, ऑटोमोबाइल, वॉशिंग सिमिलर, अगर आपका कोई गाड़ियाँ धोने का जो है बिजनेस है, फिर केटरर है, और किस किस्म के चाहे आप फंक्शंस करते हैं, सेरेमनीज करते हैं, और फिर उसके अंदर और भी बहुत सारी बातें होती है। क्लब अगर आप चलाते हैं तो ये भी है, इंक्लूड्स मेंबरशिप क्लब और वगैरह। कमीशन एजेंट अगर हैं तो आप सर्विस प्रोवाइडर है, तो सिंध में अगर आप कमीशन ले रहे हैं तो ना सिर्फ आपसे इनकम टैक्स डिडक्ट होगा, और आपसे Section 233 के तहत अगर किसी को करें और जो है आ, या फिर जो है क्या कहते हैं, आप अगर सोल प्रोप्राइटर भी हैं तो कमीशन पे टैक्स अगर डिडक्ट नहीं भी हो रहा तो एक तरफ आपको इनकम टैक्स देना है, दूसरी तरफ आपको यहाँ रजिस्टर होना होगा। तो स्लोली मैं इससे ग्रोथ हुआ तो फिर कुछ डेफिनेशंस हैं जो इसकी इदारे की अपनी है, कमिश्नर, कमिश्नर अपील्स, फिर कमोडिटी ब्रोकर, फिर कंपनी क्या है, इसमें सब किस्म की कंपनीज आती हैं। ठीक है ना जी, ये डेफिनेशन है। फिर कॉस्मेटिक एंड प्लास्टिक सर्जरी, अब कहेंगे आप कहेंगे ये डेफिनेशन में क्यों शामिल है, तो एक तो आपको आइडिया हो रहा है कि ये जो मुख्तलिफ सर्विसेज हैं ये क्या है, इसमें आप नोट करें तो ये सारी चीज़ें बड़ी डिटेल में बता रहा है कि इवन अगर रीशेपिंग ऑफ नोज करेंगे, आई सर्जरी करेंगे, लिप ऑगमेंटेशन करेंगे वगैरह वगैरह, तो इस सारी चीज़ों से आपको जो है ये सर्विसेज में आएंगी। और फिर आगे चल के देखेंगे कि इसको रजिस्टर होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। कोरियर सर्विसेज है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, कस्टम एजेंट्स हैं। ठीक है जी।
जो सिंध रेवेन्यू का जो लॉ है जो आप इस वक्त देख रहे हैं, इसमें सारे जो पर्सन्स हैं, जैसे ये आप मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ देख रहे हैं, इन सब को जो है क्या कहते हैं एक्सप्लेन किया गया है कि आ, ये आ, आ, क्या करते हैं, जिस तरह ये कंस्ट्रक्शन वाले और और पंजाब के कानून में इसको अलग से एक अलग से स्केड्यूल बना के वहाँ एक्सप्लेन किया गया है इनके कि कौन कौन सी चीज़ों से क्या मुराद है। जैसे एग्जीबिशन सर्विस से मुराद है कि चाहे आप मार्केट में प्रमोट करें, एडवर्टीजमेंट करें, कहीं शोकेस बनाएं, प्रोडक्ट्स करें, सर्विसेज करें, तो आप इसेंशली सर्विस प्रोवाइड करें। FBR की बात है, फैशन डिज़ाइनर्स की बात हो रही है, तो जो है क्या कहते हैं, और उनकी सारी एक्टिविटीज़ फिर यहाँ आउटलाइन की गई हैं। तो इस तरह जो है मैं अब आपके सामने अगली जो डेफिनेशन है जो Online MarketPlace से रिलेटेड है, इसमें देखें जिम वगैरह, हेल्थ, होटल अगर आप चला रहे हैं, इंडेंटर हैं, इनपुट टैक्स का मतलब जो आपसे टैक्स कट रहा है, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। और फिर यहाँ पे Online MarketPlace पे बात ख़त्म करेंगे। इसके बाद आगे बात करेंगे कि टैक्सेबल कुछ और डेफिनेशंस देख के कि Taxable Services वगैरह क्या होती हैं। ठीक है, ऑफिसर नोटिफिकेशन ये आ गया जी। ये सेकंड Startup से रिलेटेड Online MarketPlace में इसका ये मतलब नहीं है कि ये इस डेफिनेशन की वजह से इस पर टैक्स लग गया, ये सिर्फ डिफाइन कर रहे हैं कि ये ये बिजनेसेस हैं जो इस कानून के स्कोप में आते हैं। तो online marketplace means an information technology platform run by e commerce entity और ऑर्गेनाइजेशन। इसका मतलब है या तो कोई ई कॉमर्स एंटिटी चला रहा है, और ई कॉमर्स को भी आपने बहुत ब्रॉडली देखना है। ई कॉमर्स का मतलब सिर्फ दराज डॉट कॉम नहीं है, ई कॉमर्स का मतलब है जो भी इलेक्ट्रॉनिक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म हो, जहां पर बायर सेलर्स हो, लेन देन हो रही हो, उसमें एक्सचेंजेस भी आते हैं। और अगर ऐसा प्लेटफॉर्म कोई और ऑर्गेनाइजेशन भी चला रही है over electronic network that acts as a facilitator, जो बायर और सेलर को जो है लाते हैं, यानी कि सर्विस प्रोवाइडर और सर्विस रिसिपिएंट हो या गुड्स के प्रोवाइडर हो या जो भी हो, उस जगह को Online MarketPlace कहते हैं। तो आया इन इन्होंने भी रजिस्टर होना है कि नहीं, तो पहला स्टेप रख दिया गया है सिंध रेवेन्यू के कानून में कि इन ये एरिया क्या है, यानी ऐसा ऐसी एक्टिविटी जो कर रहा होगा वो Online MarketPlace में होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और डेफिनेशंस देखेंगे, जैसे प्लेस ऑफ बिजनेस को जब मैं आपको बताऊंगा तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अगर आपकी फिजिकल प्लेस ना भी हो सिंध में, तब भी आपका बिजनेस वहां पर रजिस्टर होने की ज़रूरत पड़ सकती है। और फिर रजिस्टर्ड पर्सन कौन है, रेजिडेंट कौन है, Taxable Services क्या कौन है। तो आप देख रहे थे Tax MasterClass. आपसे बात होती है अगली वीडियो में पार्ट टू में। अपना ख्याल रखिए।